दोस्तों, हम लोग अंतरिक्ष की ऊंचाइयों को छूने के लिए तो जी जान लगा देते हैं, पर हमारी ही धरती में उपस्थित समुद्रों में से हमने केवल पांच प्रतिशत हिस्से को ही एक्सप्लोर किया है, यानी अभी भी पचानवे परसेंट हिस्सा ऐसा है जिसको हम लोगों ने कभी देखा ही नहीं है। और अगर हमें इस पांच प्रतिशत हिस्से में हैरान कर देने वाले जल जानवरों की इतनी बड़ी आबादी दिख सकती है, तो जरा सोचिए कि उस पचानवे परसेंट हिस्से में कितने ही राज दफन होंगे। आज के इस वीडियो में हम लोग अलग-अलग परंपराओं में छुपे समुद्री दैत्यों के बारे में जानने वाले हैं, जो विज्ञान की नजरों में तो एग्जिस्ट ही नहीं करते, पर उनके अस्तित्व की काफी संभावनाएं हैं। तो बिना वक्त जाया करे चलिए वीडियो शुरू करते हैं। Number five, Leviathan. Leviathan एक ऐसा समुद्री दानव है जिसे मुख्य तौर पर यहूदी और ईसाई पौराणिक कथाओं में देखा गया है। ऐसा माना जाता है कि आज से हजारों साल पहले ये धरती पर रहा करते थे और ये काफी ज्यादा खतरनाक थे। इनकी ताकत किसी ड्रैगन जैसी थी और इन सब के अलावा ये अपने मुंह से आग उगलने के अलावा बड़े-बड़े तूफान और बिजली के झटके तक देने में सक्षम हुआ करते थे। अगर आप काफी पुरानी पौराणिक कथाओं को पढ़ने की शुरुआत करेंगे तो फिर आपको वहां पर कई बार Leviathan का उल्लेख देखने को मिलेगा। यूं तो ऐसा माना जाता है कि इसके आकार को कभी कोई नाप नहीं सकता, पर बाइबल के अनुसार एक Leviathan तकरीबन पचास फीट ऊंचा और लंबाई के मामले में लगभग तीन सौ मील यानी कि तकरीबन चार सौ पचासी किलोमीटर लंबा हुआ करता था, यानी गोवा की पूरी लंबाई का भी लगभग चार गुना। अब इसी बात से आप अंदाजा लगा लीजिए कि समुद्र में पाया जाने वाला ये दानव कितना विशालकाय हुआ करता होगा। अब सवाल ये आता है कि क्या ये आधुनिक दुनिया में सच में हुआ करते थे या नहीं। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं, पुराने जमाने में जब भी कोई समुद्री यात्रा करने बड़े-बड़े समुद्री यात्री जाया करते थे तो अपना ध्यान भटकाने के लिए वो अपनी यात्रा को लिखना शुरू कर दिया करते थे। तो इसी प्रकार की कई ऐसी किताबें और आत्मकथाएं हैं जिसमें जब समुद्री यात्रियों ने अपनी समुद्री यात्राओं का वर्णन किया तो उन्होंने एक दो बार ऐसा जिक्र भी किया कि अचानक से एक शांत वातावरण में बिजली कड़कने लगी और तभी उनके सामने एक बड़ा सा ड्रैगन जैसा दिखने वाला जीव प्रकट हो गया, जिसमें उनके जहाज को लगभग तबाह ही कर दिया था। लेकिन कुछ लोग वहां से निकल आए और कुछ वहीं पर फंसे रह गए। ऐसी ही आत्मकथाओं में कई बार इसको लिखने वाले समुद्री यात्रियों ने खुद उस दैत्य की तुलना Leviathan से की है। तो ये सिर्फ एक इत्तेफाक नहीं हो सकता, और हो सकता है कि शायद आज से कई सैकड़ों साल पहले समुद्री यात्रियों ने वाकई किसी Leviathan को देखा हो। हालांकि अलग-अलग पौराणिक कथाओं में हमने इस दानव को लेकर अलग-अलग कहानियां पढ़ी और सुनी, पर एक कहानी जो हमने ज्यादातर जगहों पर देखी और जो अत्यधिक विश्वसनीय है, उस कहानी के हिसाब से गोड बाल हदाद के साथ एक बार Leviathan का काफी विध्वंसक और घमासान युद्ध छिड़ा, जो कई महीनों तक बिना रुके चलता रहा, पर अंततः गोड बाल हदद ने अपनी ताकत का इस्तेमाल करके Leviathan को हरा दिया। यहाँ गौर करने वाली बात यह है कि गोड बाल हदाद ने Leviathan को हराया था, उसे मारा नहीं था। फिर पौराणिक कथाओं में यह भी लिखा कि इस हार से शर्मिंदा होकर Leviathan धरती पर आ गया और यहाँ के महासागरों की गहराइयों में रहने लगा। यानी अगर पौराणिक कथाओं की बात की जाए तो ये असंभव नहीं कि Leviathan आज भी धरती पर जीवित हो सकता है, कि वो आज भी बरमूडा ट्रायंगल जैसी गुमनाम जगहों में आता हो, पर शायद किसी का ध्यान उस ओर इतना आकर्षित होता ही ना हो। Next is Lernaean Hydra. दोस्तों, क्या हो अगर आप समुद्र से गुजर रहे हो और अचानक से आपके सामने एक ऐसा जीव खड़ा हो जाए जिसके नौ सिर हो और वो आपके खून का प्यासा घूम रहा हो। लैर्नायन Hydra की कुछ यही कहानी है। ये ग्रीक माइथोलॉजी का एक ऐसा दानव है जिसका यूं तो आज के समय में अंत हो चुका है, पर इसके वंशजों को लेकर कई कहानियां मशहूर हैं। ग्रीक माइथोलॉजी के अनुसार ये नौ सिर वाला एक ऐसा भयानक राक्षस हुआ करता था जिसके सांप जैसे नौ सिर एक ही शरीर में हुआ करते थे और इन सभी सिरों की अपनी अलग अलग विशेषताएं हुआ करती थी। लंबाई में भले ही ये पच्चीस मीटर के हुआ करते थे, पर ऊंचाई के मामले में इन्हें भी Leviathan के समतुल्य ही कहा जाएगा। वैसे ग्रीक माइथोलॉजी को लेकर लोग काफी उत्साहित हो जाते हैं और इसी बात के चलते ग्रीक पौराणिक कथाओं में उल्लेख किए जाने वाले ज्यादातर जीवों के अस्तित्व को हकीकत माना जाता है। पर इसी वजह से लोगों का विश्वास इस बात पर और अधिक हो जाता है कि लेर्नायन Hydra असल दुनिया में भी मौजूद है। एक कहानी के अनुसार हरक्यूलिस से युद्ध के बाद उसके नौ सिर नौ अलग अलग शरीरों में बंट गए थे और विभाजित हो गए थे, और वो नौ हिस्से अब दुनिया के नौ अलग अलग कोसों में समुद्र की गहराइयों में पाए जाते हैं। नंबर थ्री, काप्पा जापानी लौकिक कथाओं में से एक सामूहिक समुद्री दानवों के समूह का नाम है, जिनका आकार ना तो बहुत बड़ा होता है और ना ही उनकी शक्ल सूरत बहुत ही भयावह है, पर उनकी हरकतें किसी राक्षस से कम नहीं। दोस्तों, क्या होगा अगर आपको सड़क पर चलते चलते अचानक से दस आदमी एक साथ मारने लगे? जाहिर सी बात है आपको काफी नुकसान पहुंचेगा और आपके लिए वो भीड़ किसी हैवानों के झुंड से कम नहीं होगी। ठीक यही हाल कप्पा का है। कहा जाता है कि ये समुद्र की गहराइयों में अपना घर बसा कर रहते हैं, लेकिन गहराइयों में रहने के बावजूद ये हमेशा धरातल पर मौजूद पानी में अपने शिकार के लिए घात लगाकर बैठे रहते हैं और जैसे ही कोई असहाय और अकेला व्यक्ति इनको मिलता है, ये तुरंत उसको झपट लेते हैं और फिर उसको पानी में डुबाकर मार डालते हैं। हालांकि पानी में डुबाना इकलौता ऐसा विकल्प नहीं है जिसके माध्यम से ये अपने शिकार की हत्या करते हैं।
बल्कि जमीन पर ले जाकर पत्थरों से कुचल कुचल के मारना और शारीरिक बल के सहारे उनके शरीर के अंगों को उनसे अलग करना, यह भी इनके द्वारा किए गए टॉर्चर की सूची में शामिल है। हालांकि इनके शारीरिक रूप से आप बिल्कुल भी हैरान मत होइएगा, क्योंकि सामूहिक रूप में कभी कभी ऐसे मौके भी आए हैं जब ये देवताओं पर भी हावी हो गए थे। और आज भी जापान में ऐसे कई लोग हैं जो इनके डर से छोटे छोटे जलाशयों में भी जाने से भयभीत होते हैं। और वर्तमान समय में भी लोगों के प्रति इनके भय के कारण आज की हमारी इस सूची में ये तीसरे पायदान पर आते हैं। Number two, Kraken. और अब हमारी सूची में आता है वो दानव जिसके देखे जाने के एक या दो नहीं बल्कि हजारों ऐसे प्रमाण हमको तेरहवीं से अठारहवीं शताब्दी के बीच देखने को मिल जाएंगे। Kraken एक ऐसा विशालकाय जीव था जिसे आप किसी ऑक्टोपस का एक डायनासोर वाला रूप कह सकते हैं। ऐसा माना जाता है कि यह आदिकाल से आज तक नॉर्वे और ग्रीनलैंड के रास्ते में पाया जाता है और ये अनंत काल के लिए अमर है। इसका आकार इतना बड़ा होता था कि बड़े से बड़ा जहाज इसके मुंह में बड़ी आसानी से आ जाया करते थे और अगर ये अपना एक टेंटिकल भी समुद्र में मार देता था तो सौ मीटर ऊंची बड़ी बड़ी सुनामी आ जाती थी। ऐसे कई समुद्री यात्री हैं जिन्होंने इसे सामने से देखने की बात कही है और ये भी बताया है कि कैसे उन्होंने अपने सामने इस दैत्य को दो से तीन जहाज साफ साफ निगलते हुए देखा। यहां तक कि क्रिस्टोफर कोलंबस के जहाज में भी एक बार Kraken को देखे जाने की बात इंटरनेट पर कई जगह पढ़ी जा सकती है और ऐसे अनेकों साक्ष्य उपलब्ध हैं जो इस बात की पुष्टि करते हैं कि Kraken असल जिंदगी में भी होते हैं। उदाहरण के तौर पर पिछली सदी में ही कुछ खोजकर्ताओं ने ग्रीनलैंड के पास तैराकी करते समय एक बार ऐसा दावा किया था कि उन्होंने एक ऐसे जीव को जाते हुए देखा जो किसी भी समुद्री जीव से आकार के मामले में कई गुना बड़ा और उसका शरीर काफी असामान्य और खौफनाक था। और खोजकर्ताओं की उस टीम में से दो लोग सदमे में ही चले गए थे। हालांकि उसके बाद से हमने Kraken के देखे जाने के कोई भी पुख्ता सबूत नहीं मिलते हैं, पर पुराने जमाने में हजारों सेलर्स द्वारा पुष्टि की जाने वाली बात को सिर्फ सुनी सुनाई अफवाह कहकर नहीं टाला जा सकता। और इसी वजह से अगर आप गूगल पर भी Kraken के असली होने के सबूतों की खोज करेंगे तो ये आपको किसी मिथिकल कैरेक्टर से ज्यादा एक real life sea monster के रूप में बताया जाएगा। Number one, Loch Ness monsters. और ये रहे इक्कीसवीं सदी में भी दिखने वाले वो जीव जिनके सत्य होने के सबसे ज्यादा वैज्ञानिक सबूत और चश्मदीद गवाह है। अगर सबूतों की माने तो ये स्कॉटलैंड के पास बड़े बड़े जलाशयों में पाए जाते हैं और इन्हें इक्कीसवीं सदी में ही दसियों बार देखा जा चुका है। कुछ जल जीवन के विशेषज्ञों ने एक बार इनके ऊपर जांच बैठाई थी और ये बात सामने रखी थी कि इनका होना ना तो नामुमकिन है और ना ही एक मनगढ़ंत कहानी, बल्कि इनके अस्तित्व के उतने ही आसार हैं जितना कि ब्रह्मांड में परिग्रहियों के होने के। और जल विशेषज्ञ भी ऐसा क्यों मानते हैं, इसकी भी एक खास वजह है। दरअसल जब आज से साढ़े छह करोड़ साल पहले एक उल्का पिंड धरती पर टकराया था, तो उसने हमारी धरती के लगभग हर एक डायनासोर की प्रजाति का सर्वनाश कर दिया था। लेकिन वैज्ञानिक ऐसा मानते हैं कि समुद्र की गहराइयों में छुपे कुछ डायनासोर उस तबाही से बच गए थे, लेकिन उसके बाद हुए खौफनाक मंजर और विकास की दर के चलते उन्होंने जमीन स्तर पर आवागमन करना बंद कर दिया और समुद्र के नीचे ही अपना जीवन बिताने लगे। वैसे तो ऐसी कुछ तस्वीरें इंटरनेट पर भी मिल जाती हैं जो इस बात का दावा करती हैं कि वो Loch Ness Monster की असली तस्वीरें हैं, पर कभी भी उन तस्वीरों के झांसे में ना आए क्योंकि उनमें से ज्यादातर गलत ही होगी। हाँ, लेकिन उनका साइज किसी जलमग्न डायनासोर जितना बड़ा होता है, जिसकी वजह से लोगों का ऐसा मानना है कि ये डायनासोर की ही कोई ऐसी प्रजाति है जो उस महाप्रलय से समुद्र की गहराइयों में बच गई थी और इसी कारणवश आज भी इसका अस्तित्व सही सलामत है। हालांकि अभी तक इसके द्वारा इंसानों के शिकार की कोई मुख्य गतिविधि नहीं पाई गई, जिसके कारण या तो इसे भयभीत माना जाता है या तो शांतिप्रिय। हालांकि आपके इन पांचों दानवों के बारे में क्या विचार हैं, नीचे कमेंट्स में जरूर बताएं।